नमस्कार। बच्चों, मैं आपकी Sanskrit की अध्यापिका आज आपको Sanskrit का लेसन टू पढ़ाऊँगी, जिसका नाम है एषः, एषा, सह, सा। एषः, एषा, सह, सा, ये चारों शब्द सर्वनाम हैं। एक वचन प्रथम पुरुष के रूप हैं। और जो इसमें ये किम शब्द है, किम और आम, ये हमारे अव्यय हैं। तो एषः, एषा, सह, साह, इनका प्रयोग किस तरह होता है? पुल्लिंग शब्दों में पास की चीज़ों को बताने के लिए एषः का प्रयोग किया जाता है और दूर की चीज़ को बताने के लिए सह का प्रयोग किया जाता है। उसी तरह स्त्रीलिंग शब्दों में पास की चीज़ों को बताने के लिए एषा का प्रयोग किया जाता है और दूर की चीज़ों को बताने के लिए सा का प्रयोग किया जाता है। एषः सह, ये हमारे पुल्लिंग हैं और एषा और सा, ये शब्द हमारे स्त्रीलिंग हैं। उदाहरण के लिए हम इसे इस तरह भी समझ सकते हैं कि यदि कोई व्यक्ति जो कि पुल्लिंग है, पुरुष है, वह आपके करीब या आपके पास आता है तो आप उस व्यक्ति को इस तरह इशारा करेंगे, एषः कै, कि यह कौन है। और यदि वही व्यक्ति दूर है तो हम करेंगे स सह खेलती, वह खेलता है। तो ये एषः पास के लिए हो गया और सह दूर के लिए हो गया। अब हम इस पूरे लेसन का अनु, अनुवाचन करेंगे और साथ साथ उसके हिंदी अनुवाद को भी समझेंगे। तो सबसे पहले है एषः कै, यह कौन है। एषः बालकः, यह लड़का है। बालकः खेलती, लड़का खेलता है, सह खेलती, वह खेलता है। एषः कै, यह कौन है? एषः छात्रः, यह छात्र है। छात्रः पठति, छात्र पढ़ता है। सह पठति, वह पढ़ता है। एषः कै, यह कौन है? एषः अश्वः, यह घोड़ा है। अश्वः धावति, घोड़ा दौड़ता है। सह धावति, वह दौड़ता है। एषा का, यह कौन है? ये हमारा स्त्रीलिंग शब्द है। एषा बालिका, यह लड़की है। बालिका किम करोति, लड़की क्या करती है? ये जो किम शब्द है हमारा, ये अव्यय है। बालिका हंसती, लड़की हंसती है। सा हंसती, वह हंसती है। एषः कै, यह कौन है? एषः नर है, यह आदमी है। नरः किम करोति, आदमी क्या करता है? नरः खादति, आदमी खाता है। सह खादति, वह खाता है। एषा का, ये दोनों शब्द हमारे स्त्रीलिंग हैं। यह कौन है? एषा अम्बा, यह माँ है। अम्बा किम करोति, माँ क्या करती हैं? अम्बा पचती, माँ पकाती है। सा पचती, वह पकाती हैं। इसका हिंदी अनुवाद एक बार फिर देख लेते हैं। एषः कै, यह कौन है? एषः बालकः, यह लड़का है। बालकः खेलती, लड़का खेलता है। सह खेलती, वह खेलता है।
एषः कै, यह कौन है? एषः छात्र, यह छात्र है। छात्रः पठति, छात्र पढ़ता है। सः पठति, वह पढ़ता है। एषः कै, यह कौन है? एषः अश्वः, यह घोड़ा है। अश्वः धावति, घोड़ा दौड़ता है। सः धावति, वह दौड़ता है। एषा का, यह कौन है? एषा बालिका, यह लड़की है। बालिका किम करोति? लड़की क्या करती है? बालिका हंसती, लड़की हंसती है। सा हंसती, वह हंसती है। एषः कै, यह कौन है? एषः नरः, यह आदमी है। नरः किम करोति? आदमी क्या करता है? नरः खादति, आदमी खाता है। सः खादति, वह खाता है। एषा का, यह कौन है? एषा अम्बा, यह माँ है। अम्बा किम करोति? माँ क्या करती हैं? अम्बा पचती, माँ पकाती हैं। सा पचती, वह पकाती हैं। अब देखते हैं आगे का पैराग्राफ। एषा का, यह कौन है? एषा अन्वीक्षा, यह अन्वीक्षा है। अन्वीक्षा खेलती, अन्वीक्षा खेलती है। ये अन्वीक्षा लड़की का नाम है। सा खेलती, वह खेलती है। एषः सिंह है, यह शेर है। सिंह किम करोति? शेर क्या करता है? सिंह खादति, शेर खाता है। सह खादति, वह खाता है।
किम अन्वीक्षा नृत्यति? क्या अन्वीक्षा नाचती है? आम सा नृत्यति। हाँ, वह नाचती है। एषः बालकः विवेकः। यह लड़का विवेक है। विवेकः किम करोति? विवेक क्या करता है? विवेकः पठति। विवेक पढ़ता है। सः पठति। वह पढ़ता है। एषा बालिका अन्वीक्षा। यह बालिका या यह लड़की अन्वीक्षा है। अन्वीक्षा किम करोति? अन्वीक्षा क्या करती है? अन्वीक्षा लिखती। अन्वीक्षा लिखती है। सा लिखती। वह लिखती है। किम विवेकः पीबति? क्या विवेक पीता है? आम से पीबति। हाँ, वह पीता है। हिंदी अनुवाद के बाद देखते हैं अब इसी लेसन के शब्द अर्थ, जिसमें कि पहला शब्द है द्वितीय। द्वितीय मीन्स दूसरा। एष है यह, कै कौन, पुल्लिंग। खेलती, खेलता या खेलती है। सह वह, यह भी पुल्लिंग है। छात्र है विद्यार्थी। पठती, पढ़ता या पढ़ती है। अश्व है घोड़ा। धावती, दौड़ता या दौड़ती है। ऐसा यह, यह हमारा स्त्रीलिंग शब्द है। का कौन, ये का शब्द भी हमारा स्त्रीलिंग शब्द है। बालिका, बालिका मीन्स लड़की। किम क्या, करोति करता या करती है। हंसती, हंसता या हंसती है। सा वह, यह हमारा स्त्रीलिंग शब्द है। नर है आदमी। खादती, खाता या खाती है।
अम्बा अम्बा मीन्स माँ। पचती, पकाता या पकाती है। अन्वीक्षा, यह लड़की का नाम है। सिंह है, शेर। नृत्यति, नाचता या नाचती है। आम, हाँ। विवेक है, यह हमारा एक लड़के का नाम है। लिखती, लिखता या लिखती है। पीबती, पीता या पीती है। तो बच्चों, हमने ये लेसन टू का हिंदी अनुवाद और Sanskrit दोनों पढ़ी और उसके साथ साथ हमने शब्द अर्थ भी पढ़े। आशा करती हूँ ये पूरा लेसन आपको भली भांति समझ आ गया होगा, Sanskrit और उसका हिंदी अनुवाद और हमारे ये शब्द अर्थ। तो अब इन इस पूरे लेसन का आपको वर्क कैसे करना है, तो सबसे पहले जब आप कॉपी में वर्क करेंगे तो सबसे पहले लिखेंगे आप लेसन नंबर यानी कि द्वितीय पाठ, लेसन नेम एषः एषा स सा। फिर उसके बाद आप वन लाइन Sanskrit की लिखेंगे, फिर उसके नीचे जैसे ये एषः कै, यह कौन है, तो एषः कै लिखेंगे और फिर उसके नीचे इसका हिंदी अनुवाद लिखेंगे, मतलब यह कौन है। फिर दूसरी लाइन लिखेंगे, दूसरी लाइन का हिंदी अनुवाद लिखेंगे। इस तरह से आप पूरे लेसन की Sanskrit और उसका हिंदी अनुवाद लिखेंगे और उसके बाद आप ये शब्द अर्थ लिखेंगे। ये शब्द ब्लैक पेन से और ये अर्थ ब्लू पेन से। तो बच्चों, जिस तरह मैंने आपको वर्क करना बताया है उसी तरह से सुंदर राइटिंग में अपना वर्क कंप्लीट करना। धन्यवाद।